Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में हम लोग Question No. 12 को सॉल्व करने वाले हैं। Trigonometry चैप्टर से exercise 13A Rs Agrawal class tenth का ये मैथ है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। एल एच एस जो गिवन है 1 plus cot A plus tan A into sine A minus cos A. अब इसको सॉल्व करके लाना है R H S sine A into tan A minus cot A into cos A, इतना लाना है, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि इसको इंटू कर देना है, sine A minus cos A से ये सब में इंटू कर देना है। तो साइन से पहले इसमें इंटू करते हैं, साइन ए में 1 से करेंगे मल्टीप्लाई तो साइन ए हो जाएगा, प्लस कॉट ए में साइन से करेंगे तो cot A into sine A हो जाएगा, plus tan A into sine A हो जाएगा, ठीक है। अब फिर आप माइनस कॉस से करेंगे तो माइनस कॉस ए हो जाएगा, फिर minus cot A into cos A हो जाएगा, प्लस प्लस माइनस फिर माइनस हो जाएगा, tan A into cos A हो जाएगा, ठीक है। अब ये sine A plus cot A को लिख सकते हैं cos A by sine A into sine A, तो ये साइन ए से साइन ए कट जाएगा, प्लस ये टेन को लिख सकते हैं, अच्छा टेन ए साइन ए यहाँ पे मिल रहा है तो इसको छोड़ देते हैं, ऐसे ही रहने देते हैं, tan A into sine A, चूँकि यही प्रूफ करना है तो इसको रहने देते हैं, माइनस ये कॉस ए और फिर minus cot A cos A मिल रहा है तो इसको भी छोड़ देते हैं, minus cot A cos A. Proof करने वाला में एक फ़ायदा क्या होता है कि हमें पता होता है कि सॉल्व करके लाना कितना है, इसलिए उसको देखते हुए ध्यान में रखते हुए हम उसको सॉल्व करते हैं, ठीक है ना। तो minus cot A cos A इतना इसको छोड़ देते हैं। अब ये माइनस इसको तोड़ते हैं, sine A by cos A into cos A, तो कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो जाएगा। तो अब साइन ए प्लस बच जाएगा cos A plus tan A into sine A minus cos A, और फिर ये बचेगा minus cot A into cos A, और ये माइनस ये बच जाएगा साइन ए। अब माइनस साइन ए से ये प्लस साइन ए कट जाएगा, प्लस कॉस ए आई माइनस कॉस ए कट जाएगा, तो बच गया क्या, बच गया tan A into sine A और minus cot A into cos A. यही प्रूफ करना था। यहाँ पे आप देख सकते हैं साइन ए टेन ए लिखा हुआ है, तो यहाँ पे टेन पहले हो गया है, साइन बाद में आ गया, तो इंटू में उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और minus cot A cos A, यहाँ पे minus cot A cos A मिल गया, तो is equal to R H S proved. I hope कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर 13। तब तक के लिए गुड बाय।